Assalamualaikum students, इस वीडियो में हम exercise 7.3 के questions करेंगे जो कि mostly about sine और cosine जब भी आपके पास sine और cosine की power 2 या 2 से ज्यादा हो तो उसको हम कैसे solve करते हैं? यसे तो हमें पता है कि sine की integration क्या होती है? minus cos और cos की integration क्या होती है? sine ठीक है? इसी तरह एक और भी चीज़ है, वेगर आपके पास cos 2 थीटा है, तो उसकी integration क्या आएगी? sine 2 थीटा divided by 2, यह हम करते हैं किस चीज़ से? by substitution मतलब 2 थीटा को हम यू ले लेते हैं, 2 थीटा, तो d u by d थीटा आजाएगा आपके पास 2 अगर d थीटा को हम इस तरफ लेके जाएं, 2 को इस तरफ लेके हैं, तो यह चीज़ बन जाएगी हमारे पास cos u और d u by 2 आजाएगा, वो 2 हम बाहर निकाल देते हैं, तो यह इसका हमारे पता है, क्या होता है? sine होता है, तिसलिए sin 2 theta by 2 आजाता है, तो जो भी theta के इलावा या x के इलावा साथ में कुछ और हो, तो उसका derivative आप divide कर दें, अब चलते हैं, formula's की तरफ, तो अगर आपके पास sin to the power n हो, और n 2 आजाएगा 2 से greater हो, 1 के लिए हमारे पता है, तो तो तब हम क्या करेंगे यह वाला formula यूज करेंगे, minus 1 over n, sin n minus 1 x, cos x plus n minus 1 by n, integration of sin n minus 2 x dx, और अगर cause की power 2 से greater हो, तो हम क्या करेंगे, 1 over n cause n minus 1, यही चीज है कि power में एक minus कर दो, और sin as it is, साथ लिख दो, फिर n minus 1 divided by n, और integration of cause n minus 2 x dx, अब अगर 2 हो जाए, तो हम इसको simply spread कर सकते हैं, sin square को, बजाए यह formula यूज करने के हम इसको spread कर सकते हैं, 1 over 2 times 1 minus cos 2 x में, और cos का और कम split कर सकते हैं, 1 over 2 times 1 plus cos 2 x में, तो यह simplified again यह बन जाएगा, यह 1 over 2 plus 1 over 2 cos 2 x बन जाएगा, तो इसकी integration करना साहन है, ठीक है? तो चलते हैं, question की तरफ, यह example, question 5 exercise का, sin cube a theta, सिरफ theta नहीं है, बलकि a theta है, तो इसके लिए पहले तो हम क्या कर लेते हैं, formula यूज कर लेते हैं, n इसमें क्या है, 3 है, 3 बन जाएगा, according to formula, minus 1 over 3, sin की power में n, 3 minus 1, a x, अब मैंने बात की ती, कि अगर सिर्फ x हो, तो यही आएगा, लेकर अगर x ना हो, तो हम से, इसके derivative से divide भी करना है, तो x का derivative 1 है, इसलिए यहां पर लिखा नहीं होता, formula में, लेकर अगर आपके पास, a x हो, n x हो, कुछ भी हो, तो आपने inside वाले का derivative से divide कर देना, a x का derivative क्या है, a, हम नहीं से उसको a से divide कर दिया, और cause, a x as it is आ गया, plus 3 n minus 1 by n होता है, तो यहां पर n 3 है, 3 minus 1 by 3, और sin n minus 2 है, n यहां पर 3 है, तो 3 minus 2 a x dx आ गया, अब यह simplify होके, यह बन जाएगा, यहां से 2 by 3 आ जाएगा, और इसकी integration में क्या जाएगा, साइन a x, साइन a x की में मैंने उपर बात की थी, कि इसका derivative क्या हता है, cause a x, और divide करना है, हमने किस चीज़ से, इसके derivatives है, तो इसका derivative क्या है, answer वाले का derivative, a x का derivative है आता है, हमने उससे divide कर दिया, और plus 3 लिग दिया, अब इसको अगर आपने मजीद simplify करना है, तो कर दे, otherwise, इसी तरह भी छोड़ दे, किस वाले को derivatives भी रहना दे, तो भी कोई मस्ला नहीं है, अब इसको करते हैं, formula से, दूसरे different formula से, substitution से, trigonometric identity से, sine cube को हम लिख सकते है, sine a x, और sine square a theta, हमें formula पता है, sine square theta plus cos square theta, किस की को होता है, sine square theta plus cos square theta is equal to 1, अगर मैं cos square theta को दूसरी सैट पे ले जाओ, तो यह बन जाएगा sine square is equal to 1 minus cos square theta, यहाँ पर हमारे पास क्या है, sine square a theta, तो यह बन जाएगा 1 minus cos square a theta, d theta, अब split कर दे, इसको इसके साथ भी multiply कर दे, और इसके साथ भी, तो यह जाएगा और यह जाएगा, अब आप अगेन इसके उपर substitution कर दे, यह कोई साथ भी formula लगा दे, इसके integration करेंगे तो क्या बन जाएगा, sine cube a theta by 1 minus 3a plus c, theta पर यह भी simplify होका है, अगर आप देखेंगे वही चीज़ बने लिए, इसके तरह आप इसके उपर भी formula apply कर सकते हैं, cause वाला, cause में क्या ओरता है हमारे पास, 1 over n, n क्या है मारे पास, 3, फिर आता है cause, ax और power में से 1 minus कर देते हैं, और इसके derivative से divide कर दिया, और sine जो है वो, as it is जाजाएगा, फिर plus, आप मुले के मताबिक plus, n minus 1, n क्या है, 3 minus 1 divided by 3, पर integration है किसकी cause, a theta की, sorry, theta है, t है, a t की, और 3 minus 2, dt, तो again आप इसको, 1 over 3a, cause square a t, sine a t, plus यह बन्जाएगा 2 over 3, और यह बन्जाएगा cause a t, cause a t की integration, again simplified है, आप इसको, इसको exactly you पराले मैं प्रेक्स है, इस तरह यह किवा, तो यह sin में चला जाएगा, और इसको 2 by 3, sine a t, divided by a, plus c, तो इसको simplify करके, इस तरह की shake-up बन्जाएगा सकते हैं, तो कि यहाँ पर अलरी, solve की विए, हमने जब इसको change किया, किस चीज में, cause square a t, into cause a t में, हमने square को इस form में change कर दिया, अब again, cause इसके साथ multiply होगा, तो यह आगया, cause इसके साथ multiply होगा, तो यह आगया, इसके उपर आप power run भी लगा सकते हैं, जिसका हम लिख सकते हैं, कि sine a t की power 2, sine का derivative यहाँ होना चाहिए, sine का derivative क्या है, cause a t, यहाँ पर a, और साथ में a, इसका derivative साथ में a multiply होगा, यह बन जाएगा a, तो इसका derivative आएगा a cause a t, यहाँ पर a नहीं है, तो हमने अपनी तरफ से a लिख दिया, यहाँ पर भी अपनी तरफ से a लिख दियते हैं, ताकि a, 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 एक दूसरे को cancel कर दे, आप power में उन एड कर दिया, और उसी नमबर से डिवाइड कर दिया, question number seven is very simplified, आप इसमें, suppose कर दिया यह इक्र दूसी करदेड ग्रें चाड में नहीं कर दे लएगा a, तो इसावले डिवाइड डिवाइड कर दिया, लिख दिया, टिस वेकम से को दिया, dx हमारे पासे यहांपर सरफ cos ax dx है तो अगर एक दूसरी सेट पर लें यह बने जाएंगा cos ax dx इसकी जगापर हम लिखते हैं 1 over a du इसकी जगापर हम लिखते हैं u, तो इसको इंटेग्रेट करेंगे 1 over a is constant बाहर निकला power rule से plus c u square third by 2 this becomes 2a और u square के जगापर इसकी value क्या है sin ax plus square plus c यह इसकी जगापर से भी देखते हैं 1 over 2 sin square ax plus c